Pandit Pradeep Mishra के खिलाफ ब्रज में महापंचायत, Pandit Pradeep Mishra को बुलाया, फिर भी नहीं जा रहे साधु संत जमकर नाराज। ब्रज में होने वाली महापंचायत का निमंत्रण मिलने के बाद भी Pandit Pradeep Mishra महापंचायत में नहीं जा रहे हैं। Pandit Pradeep Mishra ने एक वीडियो जारी कर कहा है कि वो अभी तो ब्रज नहीं आ पाएंगे क्योंकि उसके पास लगातार कथाएं हैं। तीन चार महीने बाद जब भी समय मिलेगा वो ब्रज आएंगे। इधर अब 24 जून को श्री राधा रानी की नगरी barsana में विवादित टिप्पणी को लेकर बड़ी महापंचायत होने जा रही है, जिसमें ब्रज के साधु संत और ब्रजवासी मौजूद रहेंगे। ये महापंचायत पद्म श्री रमेश बाबा के सान्निध्य में होने वाली है। ब्रजवासियों ने मांग की है pradeep mishra ब्रज आएं और राधा रानी के समक्ष माफी मांगे। बताया जा रहा है कि महापंचायत में pradeep mishra के खिलाफ आगे किस तरह से विरोध प्रदर्शन किया जाएगा, इसकी रूपरेखा तैयार की जा सकती है। लगातार तूल पकड़ रहे इस मामले में pradeep mishra की स्थिति बिगड़ती नजर आ रही है। वहीं pradeep mishra कह रहे हैं कि उन्होंने जो बातें कही हैं उन सभी के उनके पास पुख्ता प्रमाण हैं। pradeep mishra ने कहा कि उन्होंने राधा रानी का अपमान नहीं किया है, न ही उन पर कोई विवादित टिप्पणी की। हालांकि इस टिप्पणी के बाद pradeep mishra का पूरे देश में विरोध होने लगा था, जिसको लेकर अब 24 जून को महापंचायत का आयोजन किया जा रहा है। 24 जून को होने वाली महापंचायत में ब्रज के साधु संत और ब्रजवासी जनों को आमंत्रित किया जा रहा है, जिसको लेकर लगातार सोशल मीडिया पर ही प्रचार हो रहा है। सभी को barsana धाम महापंचायत में आने की अपील की जा रही है। इस महापंचायत में pandit pradeep mishra को भी निमंत्रण दिया गया है, जिसमें pradeep mishra को barsana बुलाने के लिए कहा गया है। महापंचायत में शामिल होने को लेकर pandit pradeep mishra ने एक वीडियो जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि वह अभी तो ब्रज में नहीं आ सकते क्योंकि उनके पास लगातार कथा लगी हुई है। लगभग तीन चार महीने बाद जैसे ही समय मिलेगा वह ब्रज में आएंगे। राधा रानी प्रसंग पर कथावाचक pandit pradeep mishra सीहोर वाले के प्रवचन पर विवाद छिड़ गया है। यूपी के ब्रज क्षेत्र में उनके खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं। mathura को पुलिस को शिकायत भी की गई है। संत premanand maharaj ने तो ये तक कह दिया कि pandit pradeep mishra नर्क में जाएंगे। उन्होंने कहा, चार श्लोक क्या पढ़ लिए, प्रवक्ता बन गए। इधर pandit pradeep mishra ने कहा कि राधा रानी प्रसंग पर उन्होंने जो भी कहा वो शास्त्रों के अनुसार ही कहा। उन्होंने जवाब दिया कि जिस जिस महाराज को प्रमाण चाहिए वो कुबेरेश्वर धाम आ जाएं। राधा रानी की आड़ में उन्हें बदनाम करने की कोशिश हो रही है।
पंडित मिश्रा ने खंडवा के ओंकारेश्वर में कथा के दौरान ये कहा। Pandit Pradeep Mishra के किस बयान पर विवाद छिड़ा? Pandit Pradeep Mishra ने अपने एक प्रवचन में कहा था, राधा के पति का नाम अनय घोष, उनकी सास का नाम जटिला और ननद का नाम कुटिला था। राधा जी का विवाह छाता में हुआ था। राधा जी बरसाना की नहीं, रावल की रहने वाली थीं। बरसाना में तो राधा जी के पिता की कचहरी थी, जहां वह साल भर में एक बार आती थीं। premanand j maharaj ने Pandit Pradeep Mishra को लेकर कहा, तुझे नरक से कोई नहीं बचा सकता। हमें गाली दो तो चलेगा, लेकिन तुम हमारे इष्ट, हमारे गुरु, हमारे धर्म के खिलाफ बोलेगे, उनका अपमान करोगे तो हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम स्वयं को न्यौछावर कर देंगे, तुम्हें बोलने लायक नहीं छोड़ेंगे। तुम्हें पता ही क्या है लाडली जी के बारे में, तुम जानते ही क्या हो। अगर तुम किसी संत के चरण रंज का पान करके बात करते तो तुम्हारे मुख से कभी ऐसी वाणी नहीं निकलती। जैसा वेद कहते हैं, राधा और श्री कृष्ण अलग नहीं हैं। तुझे तो शर्म आनी चाहिए। जिसके यश का गान करके जीता है, जिसका यश खाता है, जिसका यश गाकर तुझे नमस्कार और प्रणाम मिलता है, उसकी मर्यादा को तू नहीं जानता। श्री जी की अवहेलना की बात करता है। कहते हैं कि वे इस बरसाने में नहीं हैं, अभी सामना पड़ा नहीं संतों से। चार लोगों को घेरकर उनसे पैर पुजवाता है तो समझ लिया कि तू बड़ा भागवताचार्य है। रही बात श्री जी बरसाने की हैं या नहीं, तो तुमने कितने ग्रंथों का अध्ययन किया है? चार श्लोक पढ़ क्या लिए, भागवत प्रवक्ता बन गए। तुम नरक में जाओगे, वृंदावन की भूमि से गरज कर यह कह रहा हूं। अब सिलसिलेवार Pandit Pradeep Mishra का दिया जवाब। ओंकारेश्वर की कथा में Pandit Pradeep Mishra ने कहा, इसका प्रमाण हम पहले दे चुके हैं, लेकिन जिसकी दृष्टि में सीहोर वाला महाराज गलत है तो वो जिंदगी भर कितना भी प्रमाण दे, जैसे माता जानकी प्रमाण दे देकर आखिरी में जमीन में चली गई, पर उसकी किसी ने नहीं मानी। ऐसा चाहते हैं दुनिया के लोग कि तुम प्रमाण देते रहो, देते रहो। उन्होंने आगे कहा, क्या प्रमाण चाहिए? मेरी मां ने सौगंध खाकर बैठाया था कि इस व्यासपीठ से वो शब्द बोलना जो हमारे शास्त्रों में है। ब्रह्म वैवर्त्य पुराण, राधा रानी का संवाद बोला, राधा रहस्य में से राधा का संवाद बोला। घोड़िया संप्रदाय के काली पीठ से निकलने वाली पुस्तक राधा जी का संवाद लिखा है जो हमने बोला। और प्रसन्नता व्रत चौरासी कोस में अनय घोष का मंदिर है, वहां जाकर दर्शन करो जावट गांव में, उसका प्रसंग कहां। इसके बाद कितना प्रमाण चाहिए तुमको? बात है राधा रानी की, वो तो मेरी मां है। माफी की बात करते हो? इस राधा रानी के चरणों में तो मेरी पूरी जिंदगी, खानदान और कुटुंब पड़ा है।
पंडित मिश्रा बोले, कुछ लोग शिव पुराण का विरोध करना चाहते हैं। कथावाचक पंडित मिश्रा ने कहा, कुछ लोग शिव पुराण का विरोध करना चाहते हैं, इस व्यासपीठ का विरोध करना चाहते हैं, pradeep mishra का विरोध करना चाहते हैं। वो लोग राधा रानी की आड़ में बदनाम करना चाहते हैं और ब्रजवासी इतना भोला है कि वो समझ नहीं पा रहा है। आप कहो जिस दिन राधा रानी के चरणों में आकर दंडवत कर लूं, आप बोलो जितने दिन तक राधा रानी के चरणों में पड़ा रहूं, मेरी मां है वो, उससे मेरा बैर नहीं है। जो बोलूंगा प्रमाण से बोलूंगा, बिना प्रमाण के कुछ नहीं बोलूंगा। पंडित मिश्रा ने कहा, जो कुछ बोलूंगा प्रमाण से बोलूंगा, बिना प्रमाण के कुछ नहीं बोलूंगा। और जिस जिस महाराज को प्रमाण चाहिए, कुबेरेश्वर धाम खुला पड़ा है, आ आजो प्रमाण लेकर जाओ। मुझे वहां के विद्वानों ने कहा, हम यहां सभा रखेंगे, आप पधारे, उसमें अपनी बात रखना। हमारे यहां पत्र आया, हमने भी पत्र के माध्यम से उन्हें सूचना दी कि हम पहुंचेंगे, वहां पर बात करेंगे। इतने बड़े विद्वत संत है माननीय premanand j maharaj, उनके चरणों को दंडवत करता हूं। भारत की भूमि पर और ब्रज में इतने बड़े रसिक संत कोई और नहीं होगा। अगर वो एक फोन कर देते कि प्रदीप तुझे आना है, उनका ये दास दंडवत करता करता उनके चरणों में पहुंचता और उनसे बात करता। मैं उन्हें प्रणाम करता हूं जिनकी जिव्या पर इस बांवरे का नाम तो आया, कैसे भी आया, कल्याण तो हो गया। जिन्होंने मेरी आधी वीडियो चलाई उन्हें मेरी राधा रानी देख लेगी। मैं एक एक ब्रजवासी को नमन करता हूं। अगर मेरी वाणी से कोई चोट लगी हो तो मुझे क्षमा करिएगा। मैंने प्रमाण से कहा है और प्रमाण अपने पास रखूंगा। सत्य पर जिया हूं और सत्य पर जीऊंगा। जिन्होंने मेरी आधी वीडियो चलाई है उन्हें तो मेरी राधा रानी देख लेगी, मेरे भोलेनाथ देख लेंगे। राधा रानी की आड़ में जो शिव महापुराण पर लांछन लगा रहे हैं, जो विद्रोही, जो विधर्मी, जो सनातन धर्म को अच्छा नहीं देख सकते, वो बदनाम करने में लगे हैं। ब्रज के कोई संत मुझे आमंत्रित करें, मैं तैयार हूं। आपको चरणों में आऊंगा, प्रणाम करूंगा, दंडवत करूंगा और आपको पूरा व्याख्यान बताकर जाऊंगा। कहां से पढ़ा, कहां से बोला, किस जगह से वर्णन किया। लोग बोले, pradeep mishra ने राधा रानी को भगवान कृष्ण की पत्नी नहीं कहा। बुधवार को एसएसपी ऑफिस पहुंचे। ब्रज तीर्थ देवालय न्यास के पदाधिकारियों ने pradeep mishra पर आरोप लगाया। उन्होंने कहा, pradeep mishra ने अपने प्रवचन में भगवान श्री कृष्ण की 16,108 रानियों में राधा रानी का नाम नहीं बताया। राधा रानी को भगवान कृष्ण की पत्नी नहीं कहा। भागवत प्रवक्ता ने प्रवचन को भ्रामक बताया। pradeep mishra के प्रवचन को ब्रज तीर्थ देवालय न्यास के पदाधिकारियों ने कोरी कल्पना बताया। भागवत प्रवक्ता मृदुलकांत शास्त्री ने बताया, यह बयान विद्वेष भावना से दिया गया है।
राधा रानी ब्रज की शक्ति हैं। ऐसा भगवान कृष्ण और राधा रानी के भक्तों में विद्वेष और आराध्य के प्रति घृणा पैदा करने के उद्देश्य से किया गया है। सनातन की पारिवारिक व्यवस्था का विघटन करना चाहते हैं, आचार्य मृदुलकांत शास्त्री ने बताया। pradeep mishra सनातन की पारिवारिक व्यवस्था को तोड़ना चाहते हैं। उन्होंने भगवान राधा कृष्ण के प्रति गलत बयान दिया है। इससे राधा रानी के भक्तों में आक्रोश है। पदाधिकारियों ने कहा कि इसको लेकर जांच होनी चाहिए, कहीं इसके लिए विदेशी फंडिंग तो नहीं की गई। ब्रजवासियों ने रखे सबूत। ब्रजवासियों ने राधा रानी और कृष्ण जी के विवाह का साक्ष्य देते हुए एसएसपी को प्रार्थना पत्र दिया। इसमें कहा, राधा रानी का विवाह भगवान कृष्ण के साथ माउंट तहसील क्षेत्र स्थित भांडीरवन में परमपिता ब्रह्मा जी ने कराया था। इसका उल्लेख ब्रह्म वैवर्त पुराण में प्रकृति खंड अध्याय उनतालीस के श्लोक संख्या चालीस से इकतालीस से चौवालीस में, गर्ग संहिता के गिरिराज खंड के अध्याय पांच के श्लोक संख्या पंद्रह सोलह ओ कैक्षी चौंतीस में है। इसके अलावा जिस शिव पुराण का वह प्रवचन करते हैं उसके पार्वती खंड के अध्याय दो के श्लोक संख्या चालीस में भी इसका वर्णन है। स्कंद पुराण, पद्म पुराण, नारद पंचराग आदि ग्रंथों में भी यह वर्णित है। प्रेमानंद महाराज ने जताया आक्रोश। pradeep mishra द्वारा राधा रानी पर दिए गए प्रवचन पर संत प्रेमानंद महाराज ने भी आक्रोश जताया। सोमवार को दिए प्रवचन में संत प्रेमानंद महाराज ने कहा कि चार श्लोक पढ़ लिए और प्रवक्ता बन गए। कभी बैठे हैं संतों के चरणों में, कभी महापुरुष के चरण में बैठते तो यह असभ्य भाषा तुम्हारी वाणी से नहीं निकलती। संत प्रेमानंद महाराज ने कहा, जो हमारी राधा रानी लाडली जी के बारे में एक बात नहीं जानता उसे बोलने का कोई अधिकार नहीं। श्री कृष्ण की नगरी mathura में पूरी दुनिया से श्री कृष्ण और राधा रानी के भक्त आते हैं। यहाँ की हवाओं में ही राधा और कृष्ण के असीम प्रेम की महक है। यहाँ के लोगों की सुबह ही राधे राधे से होती है। ऐसे में जब कोई व्यक्ति राधा या कृष्ण के बारे में टिप्पणी करता है तो उसके खिलाफ सबसे ज्यादा प्रदर्शन भी यहीं होना लाजमी है। व्यास गद्दी पर बैठे मशहूर कथावाचक pradeep mishra के खिलाफ भी mathura के लोगों में काफी गुस्सा देखने को मिला। barsana की लाडली राधा रानी को लेकर कथावाचक द्वारा टिप्पणी की गई है, जिसको लेकर ब्रज के संत समाज और गोस्वामी समाज में काफी ज्यादा आक्रोश है। लोगों की मांग है कि व्यास पीठ से इस तरह के बातें कहकर राधा रानी के बारे में टिप्पणी करना बिल्कुल गलत है और कथावाचक pradeep mishra को लोगों से क्षमा मांगनी चाहिए। अगर वह ऐसा नहीं करते तो उनके खिलाफ कार्रवाई कर उन्हें सजा दी जाएगी। इसी सिलसिले में ब्रज तीर्थ देवालय व्यास के सभी प्रतिनिधियों ने एसएसपी शैलेश कुमार पांडेय को ज्ञापन सौंपा और pradeep mishra के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर कार्यवाही की मांग की। ब्रज तीर्थ देवालय न्यास के प्रतिनिधियों का कहना है कि उनकी मां राधा रानी जी ब्रज की अधिष्ठात्री देवी है। उनके बारे में pradeep mishra ने जिस तरह अनर्गल बातें की हैं वह क्षमा योग्य नहीं है।